कि, कि ये जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है इसको अगर हम कहें you horizontal और इसको हम कह रहे हैं you vertical, तो जो हम लोग के तीन फार्मूले हैं टी बराबर two u sine theta by g, इसको हम लोग लिख सकते हैं जैसे you sine theta है ये वर्टिकल, वर्टिकल कंपोनेंट, तो हम इसको two u vertical by g लिख दे सकते हैं।
Yes sir. हम्म। हम्म।
उसी तरह मैक्सिमम हाइट जो ये है इसका फार्मूला होगा u square sine square theta by two g. ये जो है you sine theta का whole square by two g है। तो ये जो है एच का जो फार्मूला हो गया टू, सॉरी टू नहीं, you vertical, ये you vertical है, ये you vertical का होल स्क्वायर है बाई टू जी है।
हम्म।
और रेंज का जो फार्मूला है इसी तरह two u horizontal u vertical by g लिखा जा सकता है। तो तीन फार्मूले हम लोग के बन गए हॉरिजॉन्टल वर्टिकल कंपोनेंट के रूप में, एक ये, एक ये और एक ये वाला। जैसे कभी भी अगर इस तरह कोई वेलोसिटी दे, जैसे यहाँ पे ये वेलोसिटी वेक्टर है, मान लो इसको ऐसे लिख दे twenty I plus sixty J cap ऐसे दे दे, तो अगर कभी इस तरह दे दे कि twenty I plus sixty J है, तो जाहिर सी बात है कि horizontal component twenty metre per second और वर्टिकल कंपोनेंट सिक्सटी मीटर पर सेकेंड है।
हम्म। 60 मीटर पर सेकेंड।
तो इससे हम लोग मैं, मैं जो टाइम ऑफ फ्लाइट होगा ये हुआ two u vertical by g, तो टू इंटू वर्टिकल है साठ बाई जी की वैल्यू दस, तो ये हो गया बारह सेकेंड, ये निकल गया। मैक्सिमम हाइट है वर्टिकल कंपोनेंट का स्क्वायर बाई टू जी, यानी कि sixty into sixty by twenty, तो ये हो गया तीन और ये हो गया वन एट्टी मीटर। अब आइए रेंज, रेंज पे two horizontal vertical by g और two into twenty by sixty by ten, तो ये जो हो गया टेन टेन मान लो ये हो गया, ये हो गया चार, चार छः के चौबीस, इतना मीटर।
हम्म।
तो ये इस तरह भी निकल जाता, नोट कर लीजिए इसको।
सर कर लिया।
हाँ, तो, तो ये हम कहना चाह रहे थे,
हम्म।
ये हम कहना चाह रहे थे कि इस तरह निकलेगा। अब इसमें एक कॉन्सेप्ट है और एक कॉन्सेप्ट, एक आइडिया जो हम देना चाह रहे हैं।
मान लो ये एक लाइन है और कुछ हम प्रोजेक्टाइल बनाएं ऐसे ऐसे
हम्म।
ऐसे, मान लो ऐसे बन रहा है। ये तीन प्रोजेक्टाइल हैं, तो तुम रेंज देख ही रही हो, तीनों के अलग-अलग हैं, आर थ्री सबसे ज़्यादा है, राइट।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन तीनों का, तीनों की जो मैक्सिमम हाइट है, तीनों का मैक्सिमम, हाँ वो सेम है।
यस सर। वो सेम है।
तो जब मैक्सिमम हाइट पे गौर करिए, मैक्सिमम हाइट का फार्मूला है two you, sorry two vertical नहीं होता है, ये होता है
you you vertical का whole square.
you vertical का square by two G, By two G. तो इसका मतलब है कि ये तीनों प्रोजेक्टाइल का जो वर्टिकल कंपोनेंट होगा, तीनों प्रोजेक्टाइल का, वो सेम होगा, क्योंकि वर्टिकल मैक्सिमम हाइट जो होती है वो इसी पे डिपेंड करती है। तो तीनों का, तीनों का वर्टिकल कंपोनेंट सेम होगा इन तीनों प्रोजेक्टाइल का, हॉरिजॉन्टल अलग-अलग होगा नो डाउट, समझे।
हम्म।
तो तीनों प्रोजेक्टाइल का हमारा हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, जैसे पहले वाले का इतना है तो हॉरिजॉन्टल ये होगा, दूसरे का उतना ही है, ये हो सकता है और ज़्यादा हो।
Yes sir.
तो तीसरे वाले का जैसे मान लो ये ए है और ये मान लो बी वन है, फिर ये ए है, ये हो सकता है बी टू हो, फिर हो सकता है तीसरे वाले का ये ए है, हॉरिजॉन्टल और अलग हो, मतलब वर्टिकल कंपोनेंट तीनों का सेम होगा, तभी तो ऐसा हुआ होगा, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट अलग-अलग ले लिए।
हम्म। यस।
अब हम ये देखते हैं कि जो टाइम ऑफ फ्लाइट है वो two you vertical by g, वो भी वर्टिकल पे डिपेंड कर रहा है, और वर्टिकल तीनों में क्या है, सेम है, तो तीनों का क्या चीज सेम होगा, टाइम ऑफ फ्लाइट।
हम्म।
तो ये एक दिमाग में बहुत साफ बात आती है कि अगर तीन प्रोजेक्टाइल बेटा, कि अगर मैक्सिमम वो आ, क्या बोलते हैं, मैक्सिमम हाइट अगर तीनों की सेम है तो तीनों का टाइम ऑफ फ्लाइट भी सेम होगा। ये देखिए सबसे बड़ी बात, तीनों का टाइम ऑफ फ्लाइट भी सेम होगा।
हम्म।
अब रही रेंज की बात, तो रेंज के लिए फार्मूला आपको बताया गया है u cos theta into time of flight, यानी कि horizontal component into time of flight. तो एक बात समझिए, टाइम ऑफ फ्लाइट तो हमने कहा सबका सेम है, तीनों का सेम है, ये सेम है, तो जिसका ये ज्यादा होगा, जिसका ये बड़ा होगा, उसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट बड़ा है। तो तुमने आर थ्री का रेंज सबसे ज्यादा देखा है, इसलिए आर थ्री का क्या चीज है, आर थ्री का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट सबसे ज्यादा होगा, तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट सबसे ज्यादा आर थ्री का होगा, और उससे छोटा क्या होगा, ये।
ज्यादा है। बड़े है।
अब एक चीज देखिए, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जिसको बी हमने कहा और वर्टिकल कंपोनेंट मान लो ए कहा, और ये जो है इन दोनों का जो रिजल्टेंट था ये हमारा यू है और ये एंगल ऑफ प्रोजेक्शन है, हमारा राइट। ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है, ये वर्टिकल कंपोनेंट है।
Yes sir.
तो एक चीज देखो गौर से कि जितना ज्यादा हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट रहेगा, जितना ज्यादा एंगल ऑफ प्रोजेक्शन, ये जो एंगल है ये उतना ही छोटा होता जाएगा, राइट।
Yes sir.
तो इसका मतलब ये है कि जो एंगल ऑफ प्रोजेक्शन है आर थ्री का सबसे छोटा होगा, यानी ये थीटा थ्री है, ये थीटा टू है और थीटा वन है। तो जिसका रेंज सबसे कम होगा, जिसका रेंज सबसे कम होगा उसका एंगल ऑफ प्रोजेक्शन सबसे बड़ा होगा। हम अपनी सारी, हाँ, हमने अपनी सारी बातें यहाँ पे समझाई, गौर से फिर से समझिए कि मैक्सिमम हाइट तीनों का सेम, मैक्सिमम हाइट सेम होने से तीनों का टाइम ऑफ फ्लाइट सेम, जिसका रेंज सबसे ज्यादा होगा उसका हॉरिजॉन्टल सबसे ज्यादा होगा, और जिसका हॉरिजॉन्टल सबसे ज्यादा होगा उसका एंगल ऑफ प्रोजेक्शन सबसे कम होगा।
बड़ा होगा। कम होगा।
हाँ, तो फिर से समझते हैं, फिर से समझते हैं, तीनों का हाइट, मैक्सिमम हाइट सेम, तीनों का time of flight Same, बोलो
हम्म। Same. Yes sir.
टी थ्री, तीनों का सेम, लेकिन आर वन से बड़ा हुआ आर टू, आर टू से बड़ा हुआ आर थ्री, तो इसलिए हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जो होगा, हॉरिजॉन्टल वाला जो कंपोनेंट होगा वो थ्री का सबसे बड़ा, फिर हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट उससे छोटा, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जिसका जितना बड़ा उतना रेंज होगा, राइट
R three. Yes sir.
राइट, ठीक है। अब एक चीज बताओ, जो यू है वो एक्चुअली हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट और वर्टिकल कंपोनेंट का यही तो होता है।
Yes sir.
तो, तो जाहिर सी बात है इनका तीनों का, और ये भी तो सेम था vertical component,
Yes sir.
Vertical component तो सेम था, बोलो वन का,
Yes sir. Yes
टू का, vertical component, sorry vertical component तीनों का सेम।
yes sir.
तो ये तीनों का, ये तीनों का सेम है वर्टिकल वाला, लेकिन ये जिसका ज्यादा रहेगा उसका ये भी ज्यादा होगा। तो आर थ्री रेंज ज्यादा है तो उसका वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्शन भी सब, हाँ।
ज्यादा है।
तो ये तीनों चीज का हमने एक कंपेरिजन किया है अपनी बात। फिर से हम एक बार इसको दोहराना चाहेंगे।
हम्म।
अगर ये दिया हुआ था, यही पहले दिया हुआ था मैक्सिमम हाइट, इससे पता चला कि टाइम ऑफ फ्लाइट सेम हुआ। रेंज पता, रेंज तो हम इसका फोटो पिक्चर देख के ही बता देंगे रेंज किसका सबसे ज्यादा हुआ। तो रेंज सबसे ज्यादा थ्री का है तो थ्री का हो गया ये, और जिसका रेंज ज्यादा होगा उसका हॉरिजॉन्टल ज्यादा होगा, राइट, और जिसका हॉरिजॉन्टल ज्यादा होगा उसका नेट भी वेलोसिटी ज्यादा होगा।
यस।
अब आइए एक चीज और छूट गई है एंगल ऑफ प्रोजेक्शन का। जिसका हॉरिजॉन्टल सबसे ज्यादा रहेगा उसका एंगल ऑफ प्रोजेक्शन सबसे कम होगा, यानी हाँ, तो यानी कि ऐसे लगेगा ये एंगल में, Am I right?
हम्म। कम होगा।
तो आप इस, इसको नोट कर लीजिए।
Yes sir. सर कर लिया।
हाँ।